सुप्रभात बच्चों, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ हैं। बच्चों, आज हम पढ़ाए जा रहे पाठ शब्द रचना के आगे के अंश को पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के प्रकार के विषय में पढ़ेंगे। आज हम आरंभ करेंगे रचना या बनावट के आधार पर। तो बच्चों, रचना या बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक शब्द और योगरूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द ये ऐसे शब्द होते हैं जिनके यदि टुकड़े करें तो उन टुकड़ों का कोई अर्थ नहीं निकलता। यदि आदमी के टुकड़े करे, करेंगे तो आ द मी को देखें तो किसी का भी कोई अर्थ नहीं होता। रूढ़ शब्दों को मूल शब्द भी कहते हैं। कवि, घर, दूध, पशु, होश, मस्त आदि कुछ रूढ़ शब्द हैं। यौगिक शब्द, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनते हैं उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं। जैसे पाठ जोड़शाला, पाठशाला, चिड़िया जोड़ घर, चिड़ियाघर, सब्जी जोड़ वाला, सब्जी वाला, देव जोड़ दूत, देवदूत। तो ऐसे शब्दों को यौगिक शब्द कहते हैं। योगरूढ़ शब्द, ये शब्द ऐसे होते हैं जो यौगिक शब्दों की तरह दो या दो से अधिक शब्दों के योग से तो बनते हैं, पर इनका एक विशेष अर्थ होता है। जैसे हिम जोड़ आलय, हिमालय। यहाँ हिमालय का अर्थ बर्फ का घर न होकर एक विशेष पर्वत का नाम है। ऐसे ही जल जोड़ ज, ज का अर्थ होता है जन्मा, लेकिन इसका अर्थ है जलज अर्थात कमल। मुरलीधर, मुरलीधर अर्थात कृष्ण को मुरलीधर कहा जाता है। उसी प्रकार जलद, दशानन, नीलकंठ, पीताम्बर, लंबोदर आदि योग रूढ़ शब्दों के अन्य उदाहरण हैं। प्रयोग या व्याकरण के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, विकारी शब्द तथा अविकारी शब्द। विकारी शब्द, जिन शब्दों का रूप उनके प्रयोग के कारण बदलता रहता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया विकारी शब्द होते हैं क्योंकि लिंग, वचन, काल आदि के अनुसार इनका रूप बदलता रहता है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं, संज्ञा शब्द लड़का, लड़के, लड़कों।
सर्वनाम शब्द वह, वे, उसने, उनके, उन्होंने। विशेषण शब्द गोरा लड़का, गोरे लड़के या फिर गोरी लड़की भी हो जाती है। क्रिया शब्द जाता है, जाते हैं, गया, गए, जाएगा, जाएँगे। अविकारी शब्द, जिन शब्दों में कभी भी किसी भी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होता, यानी कि जो शब्द जैसा है उसको हर स्थिति में वैसे ही लिखा जाता है, उन्हें अविकारी शब्द या अव्यय कहते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ, और, परंतु, अरे, धीरे धीरे, किंतु, जैसा तैसा आदि। क्रिया विशेषण संबंध बोधक, समुच्चय बोधक तथा विस्मयादि बोधक चार प्रकार के अविकारी शब्द होते हैं। इनके विषय में हम आगे पढ़ेंगे। तो बच्चों, आज इस पाठ को हम यहीं तक पढ़ेंगे। आप पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए और दिए गए गृह कार्य को पूरा कीजिए। धन्यवाद।